ब्रॉट टु यू बाई अजिलिस डाइगनोस्टिक्स लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि सीजफायर की दिशा में काम्यावे मिल सकती है CIA के निदेशक बिलबॉंस ने गाजा सीजफायर को लेकर नए प्रस्ताव पर शर्चा की है उन्होंने इसराइल और कतर की समकर्चों के साथ इस प्रस्ताव पर बाक्चुट की है ये प्रस्ताव हमास की ओर से इसराइल के आठ बंधकों को रिहा करने और इसके बदले गजा में 28 दिनों का सीजफायर लागू करना है अगर ये इस प्रस्ताव पर सहमती बनती है तो सीजफायर को लेकर बीते दो महिनों से चल रहा गतिरोध खत्म हो जाएगा इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजमीन नितन्याहू पहले भी कह चुके हैं कि वो आंचिक सीजफायर डील के लिए ही तयार होंगे न कि युद्ध को पूरी तरह से खत्म करने की इसराइल औस्थाय तोर पर सीजफायर पर सहमत हुआ है लेकिन हमास इस पर पूरी तरह से संघर्ष विराम चाहता है एक इसराइली अधिकारी ने बताया कि अगर दोनों पक्ष इसी तरह से अपने रुख पर अड़े रहें तो यह डील नहीं हो सकती है पता दे कि कुछ महीने पहले गजा में सीजफायर की मांग को लेकर इसराइल के शहर यरुशिलम में हजारों लोग सुड़क पर उतरा थे इसराइल की सरकार से बंधकों की रिहाई के लिए हमास से समझोते की मांग की थी इसके बाद प्रदशन कारियों ने गजा में इसराइली सैन अभ्यान का भी विरोध किया था बंधक बनाये गए लोगों के परिजनों को डर है कि यदि इसराइल गजा में सैन अभ्यान जारी रखता है तो युद्ध लंबा ऐसी स्थिती में और ज्यादा बंधक मारे जाएंगे लेकिन अब इस पूरे सीजफायर में अमेरिका एक बड़ा रोल निभा रहा है इसराइल की सैन ने कारिवाई और गजा की घिराबंदी की वज़े से लाखों फिलिस्तिनी भूख से मरने की कगार पर पहुँच गए है ऐसे में अमेरिका और UAE सहित कई अंतराष्टी एजनसिया आसमान के जरिये लगातार गजा में फूट पैकेट गिरा रही है बित्य दिनों अमेरिकी विमानों ने खाने उनिस और रफा में फूट पैकेट गिराए लेकिन अभी स्थिती बेहत खराब है बूरो रिपोर्ट भारत